जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी क्लास 3 है HP police daily mix GK की। इस वीडियो में टॉप 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। डेली Vijaypath Defence Education की तरफ से आपको HP police mix GK की वीडियो प्रोवाइड करवाई जाती है। इसको आपने ज़रूर देखना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और अपने फ्रेंड्स में शेयर करना है। मिक्स जीके के क्वेश्चन आपके हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी के रहेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो करवाता है आपके आने वाले सभी अपकमिंग स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ामों को। आप अपनी इसमें तैयारी बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं और 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस वीडियो का, बुराह किस जिले का लोक नृत्य है? तो बुराह जो है वो हिमाचल के किस जिले का लोक नृत्य है? तो उस जिले का नाम है सिरमौर। और मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि सिरमौर राज्य का संस्थापक जो था उसका नाम था राजा रसालू। राजा रसालू जो था वो सिरमौर राज्य का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? When is the Himachal day celebrated? तो हिमाचल दिवस जो है पूरे हिमाचल में मनाया जाता है 15 अप्रैल को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहीं से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए बनाता हूं कि पहाड़ी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। हिमाचल जो है एक पहाड़ी हमारा राज्य है और हिमाचल दिवस जो है वो 15 अप्रैल को मनाते हैं और पहाड़ी दिवस जो है ये पूरे हिमाचल में मनाया जाता है 1 नवंबर को। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की पहली विधानसभा अध्यक्ष कौन थी? Who was the first speaker of Himachal Pradesh? पहली विधानसभा अध्यक्ष जो हैं, यहाँ पे बात की गई है लेडीज़ की। तो हिमाचल की ऐसी पहली विधानसभा अध्यक्ष कौन थी जो कि महिला थी? तो उनका नाम था विद्या स्टोक, जो कि हिमाचल की पहली विधानसभा स्पीकर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कुल कितनी सीटें हैं? How many seats of Lok Sabha are there in Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश में टोटल लोकसभा की सीटें हैं 4। और अगर मैं राज्यसभा की बात करूं तो वो हमारी हिमाचल की सीटें हैं टोटल 3। और अगर मैं सबसे लेटेस्ट सीट की बात करूं कि राज्यसभा में सबसे लेटेस्ट सीट किसको मिली है 2020 में, तो उनका नेम है इंदु गोस्वामी, जिनको अप्रैल 2020 में राज्यसभा के लिए नामित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, HRTC में ग्रीन कार्ड योजना के तहत कितने प्रतिशत की छूट दी जाती है? What percentage of rebate has been given under the green card scheme in HRTC? तो HRTC के द्वारा एक मुख्य योजना स्टार्ट की गई थी जो कि है ग्रीन कार्ड योजना। उसके तहत जो है आप कहीं भी अगर ट्रैवल करते हैं 50 किलोमीटर के अंडर तो आपको 25% जो है वहाँ पे डिस्काउंट दिया जाता है। और उस कार्ड की बात करूँ तो 50 किलोमीटर तक वो वैलिड है, 25% उसमें डिस्काउंट दिया जाता है, 50 रुपये का वो आपके पास कार्ड बनता है और उसकी वैलिडिटी रहती है 2 साल तक। नेक्स्ट वन है, विश्व भारती की स्थापना किसने की? Who founded Vishwa Bharati? तो विश्व भारती की स्थापना की थी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। और रविंद्रनाथ टैगोर जी ने हमारा भारत का जो नेशनल एंथम है वो भी लिखा है, जो कि है हमारा जनगण मन, जिसको कि लिया गया है गीतांजलि से। और 52 सेकंड जो हैं वो हमारे जनगण मन को गाने के लिए लगते हैं। और गीतांजलि के लिए जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर जी को भारत का पहला जो है वो नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1913 में। तो विश्व का जो सबसे बड़ा पुरस्कार होता है नोबेल पुरस्कार, उनको वो दिया गया था 1913 में साहित्य के क्षेत्र में फॉर the Gitanjali. Gitanjali के लिए जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, जो कि भारत के ऐसे पहले व्यक्ति थे जिनको 1913 में पहली बार नोबेल पुरस्कार मिला था। और साथ में उन्होंने विश्व भारती की स्थापना भी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, GST जिसकी की फुल फॉर्म होती है goods and service tax, Bharat में कब लागू किया गया था? तो इसको कब स्टार्ट किया गया था पूरे इंडिया में? तो GST को स्टार्ट किया था 1 जुलाई 2017 को। अगर मैं सबसे पहले राज्य की बात करूं कि किसने स्टार्टअप किया था तो उसका नाम है असम। असम में सबसे पहले GST लागू हुआ था और सबसे अंतिम में लागू हुआ था जम्मू कश्मीर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, 100 रुपये की नोट के पीछे किसका चित्र बना है? तो ये जो है ये नई करेंसी की मैं बात कर रहा हूँ जिसमें रुपीज़ का सिंबल दिया होता है। तो whose picture is made behind 100 rupees note. तो नई जो हमारी करेंसी है उसमें जो 100 रुपये का नोट है उसके पीछे छपा है रानी का बाव, जो कि हमारा स्थित है गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश भौगोलिक रूप से हिमालय पर्वत के किस भाग में स्थित है? Himachal Pradesh is geographically located in which part of Himalayan mountains? तो हिमाचल प्रदेश जो हमारा हिमालय पर्वत के पश्चिम भाग में स्थित है। मतलब कि अगर मैं बात करूं तो हिमाचल जो है ये हिमालय पर्वत के जो है ये पश्चिमी हिस्से के रूप में।
साइड जो है ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है? तो लीस्ट लिटरेचर की बात कर रहा हूँ मैं, तो हिमाचल में जो सबसे कम साक्षर जिला है उसका नेम है डिस्ट्रिक्ट चंबा। और डिस्ट्रिक्ट चंबा की बात करूँ तो ये ज़्यादा से ज़्यादा बाउंड्री शेयर करता है हमारे डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की सीमा पूर्व दिशा में किसके साथ लगती है? तो हिमाचल प्रदेश का जो बॉर्डर है ईस्ट साइड जो है वो किसके साथ लगता है? तो उसका नेम है तिब्बत। तिब्बत के साथ जो है वो हिमाचल प्रदेश ईस्ट दिशा में जो है वो अपनी सीमा को साझा करता है। नेक्स्ट वन है सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो का, वर्ष 2001 जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या कितनी थी? What was the population of Himachal Pradesh as per 2001 census? तो 2001 की जनगणना के अनुसार जो है वो टोटल हिमाचल की जनसंख्या थी 6077248। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बुक्स में जो है वो ज़्यादातर 2011 की ही जनगणना दी होती है, तो आपको 2001 की भी जनगणना याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला की यात्रा करने वाला पहला गवर्नर जनरल कौन था? Who was the first governor general to visit Shimla? तो शिमला की यात्रा करने वाला जो पहला गवर्नर जनरल था उसका नाम था लॉर्ड एमहर्स्ट, जिसने 1827 में शिमला की यात्रा की थी। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, महात्मा गांधी ने प्रथम बार शिमला की यात्रा कब की थी? हिमाचल जीके का सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। महात्मा गांधी ने प्रथम बार शिमला की यात्रा की थी 1921 में। तो यहाँ पे ये सबसे पहले शिमला में विजिट हुए थे, पहली बार विजिट हुए थे 1921 में। और इनसे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनाता हूँ मैं, 1924 में जो है वो पहली बार महात्मा गांधी जी ने एक साल के लिए कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। 1921 में पहली बार शिमला आए थे और 1924 में पहली बार गांधी जी ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, वो भी एक साल के लिए। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। डेली हमारी HP police GK की वीडियो आती है, उसको आपने ज़रूर देखना है। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, इसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में HP police GK, study material और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है वो व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि रहेगा आपके लिए मिशन 2021, मतलब कि आपको 2021 में जॉब लेनी ही लेनी है। सो जल्दी से जल्दी एडवांस बैच के लिए आप Vijaypath defence education ज्वाइन कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और डेली HP police GK की वीडियो पाने के लिए Vijaypath defence education को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।